Welcome to HVAC technical point. मेरा नाम विकास। आज हम बात करने जा रहे हैं वेपर compression Refrigeration cycle के बारे में। वेपर compression में चार इंपॉर्टेंट पार्ट्स होते हैं, first compressor, second condenser, third evaporator and fourth expansion valve. अब हम एक एक करके देखेंगे चारों पार्ट्स का फंक्शन क्या है। शुरुआत करते हैं compressor में। Compressor के दो फंक्शन होते हैं, पहला Refrigerant का फ्लो क्रिएट करना, दूसरा प्रेशर डिफरेंट क्रिएट करना। अब हम देखेंगे compressor क्या करता है। ये काम करने के लिए compressor में crankshaft, connecting rod, piston, cylinder bore, suction valve, discharge valve, valve plate and cylinder head जैसे पार्ट्स होते हैं। जब क्रैंकशाफ्ट घूमता है तब पिस्टन ऊपर से नीचे की ओर आता है, जिसको हम बोलते हैं सक्शन स्टॉक। सक्शन स्टॉक में सिलेंडर बोर से वैक्यूम क्रिएट होता है। वैक्यूम क्रिएट होने से Evaporator में जो low pressure, low temperature vapour refrigerant है वो सक्शन स्ट्रोक को नीचे की ओर ढकेल के सिलेंडर बोर में एंटर कराता है। जब पिस्टन नीचे से ऊपर की ओर जा, जाता है तो उसे हम बोलते हैं compression स्टॉक। और इस compression स्टॉक में Refrigerant कंप्रेस होता है। Refrigerant जब कंप्रेस होता है तो उसका प्रेशर बढ़ता है और इस प्रेशर की वजह से सक्शन वॉल्व बंद होके डिस्चार्ज वॉल्व से खुल जाता है और Refrigerant डिस्चार्ज हो जाता है और इस तरीके से compressor Refrigerant को कंप्रेस करता है। अब हम बात करेंगे condenser की। Condenser के दो फंक्शन होते हैं, फर्स्ट Refrigerant की हीट को बाहर नि-, निकालना, सेकंड वेपर Refrigerant को लिक्विड Refrigerant में कन्वर्ट करना।
Compressor में आने वाली high temperature, high pressure vapour refrigerant condenser में आ जाता है।
अब हम देखेंगे condenser वर्क कैसे करता है।
Condenser में Refrigerant का टेम्परेचर बाहर के टेम्परेचर से ज़्यादा होता है, जिसके कारण condenser अपनी गर्मी को बाहर निकालता है, क्योंकि जो heating is always to flow from high temperature to low temperature. यहाँ पे condenser का टेम्परेचर बाहर के सराउंडिंग टेम्परेचर से ज़्यादा होने के कारण condenser अपनी गर्मी को बाहर निकालना शुरू करता है और धीरे-धीरे वेपर Refrigerant liquid फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है और उसका टेम्परेचर भी लो हो जाता है और condenser के एंड में वो पूरी तरह से लिक्विड हो चुका होता है। आगे लिक्विड Refrigerant जाता है ड्रायर में। ड्रायर के दो फंक्शन होते हैं, फर्स्ट Refrigerant को फ़िल्टर करना, सेकंड Refrigerant में से मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करना। ड्रायर में Refrigerant को फ़िल्टर करने के लिए फ़िल्टर्स लगाए जाते हैं। Refrigerant जब फिल्टर्स में से पास होता है तो उसमें का डक्ट या कचरा अलग हो जाता है। उसके बाद Refrigerant जाता है सिलिका जेल में। सिलिका जेल का वर्क होता है मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करना और इस तरीके से पूरी तरीके से साफ Refrigerant को आगे बढ़ाना। Expansion Device में Expansion Device का वर्क होता है Refrigerant के प्रेशर को कम करना Refrigerant के प्रेशर को कम करने के लिए एक्सपेंशन Device का प्रयोग किया जाता है और इस एक्सपेंशन Device में एक छोटा सा छेद होता है। Refrigerant जब उसमें से पास होता है तो उसको रेजिस्टेंस ऑफर हो जाता है, जिसके कारण Refrigerant का प्रेशर कम हो जाता है और लो टेम्परेचर लो प्रेशर का लिक्विड Refrigerant आगे जाता है।
Evaporator में Evaporator के दो फंक्शन होते हैं। फर्स्ट, आउटसाइड की हीटिंग को एब्जॉर्ब करना, सेकंड, लिक्विड Refrigerant को वेपर में कन्वर्ट करना। Evaporator में आने वाला refrigerant low temperature low pressure का लिक्विड Refrigerant होता है। यहाँ पर Refrigerant का टेम्परेचर सराउंडिंग टेम्परेचर से कम होने के कारण आउटसाइड की हीटिंग Evaporator में चली जाती है। जब बाहर की गर्मी Evaporator एब्जॉर्ब करता है तो Refrigerant उबलने लगता है और उबलने के कारण लिक्विड Refrigerant vapour Refrigerant में कन्वर्ट हो जाता है और लो टेम्परेचर लो प्रेशर का वेपर Refrigerant फिर से compressor में आ जाता है। और इस तरीके से ये जो साइकिल वो है कंटिन्यूस चलती रहती है। इसी को हम कहते हैं वेपर compression Refrigeration cycle. अब हम देखेंगे कि ये जो वेपर compression Refrigerant cycle है इसका एप्लीकेशन क्या है। जितने भी रेफ्रिजरेटर हैं, फिर वो चाहे सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर हो या डबल डोर रेफ्रिजरेटर हो या फिर विंडो एयर कंडीशनर हो या स्प्लिट एयर कंडीशनर हो, पैकेज air conditioning हो, सेंट्रल एयर प्लांट हो, वाटर कूल्ड हो, डीप फ्रीजर हो, आइस कैंडी प्लांट हो, कोल्ड स्टोरेज हो, इन सारे मशीनों में वेपर compression Refrigerant cycle इस्तेमाल।